सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल राहूल न्यू टेकनोलोजी को और बेल आइकन को दवाईए लेटस टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तो मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल राहूल न्यू टेकनोलोजी में दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे ओपो रिनो 6 और ओपो रिनो 6 प्रो में एप्स को हाइड और अन हाइड कर सकते हैं दोस्तो यह दिया आपने मज़े इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाके इंस्टाग्राम पर फॉलो करने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको सेटिंग को उपन करना है सेटिंग को उपन करने के आपको उपर करना है और प्राइवेसी पर क्लिक करना है प्राइवेसी पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है और एप लोग पर क्लिक करना है दोस्तों यहां पर आपको एंटर प्राइवेसी प तो आपको password set कर लेना है मैं यहाँ पर पहले password set कर चुका हूं तो यहाँ पर मैं privacy password entered करूंगा privacy password enter करने का यहाँ पर कुछ टेक्स पहले से लगे हुए है आपको इन्हें remove कर दिना आपको इसे भी इनेवल कर देना है जैसी आप इसे इनेवल करोगे आपको सेट एक्सेस कोड पर क्लिक करना है यहां पर आपको एक्सेस कोड सेट करना है एक्सेस कोड सेट करते समें इस वात का ध्यान रखना है कि आपको स्टार्टिंग और एंडिंग में हैज टाइब करना है तो दोस्तो इतना करने काद आपको सिंपली कोने में डन पर क्लिक करना है done पर क्लिक करने का आपको push second का bit करना है उसका आपको फिर से done पर क्लिक करना है तो दोस्तो अब आपका app hide हो चुका है, यहाँ पर आप इसे देख सकते हो अब बात करते हैं कि hide क्योंगे apps को access कैसे कर सकते हैं इसके लिए आपको dollar pad में जाना है dollar pad में जाने के लिए आपको अपना access code enter करना है जैसे आप access code enter कर दोगे तो यहाँ पर आप hidden apps को देख सकते हो अब बात करते हैं कि इन hide क्योंगे apps को कैसे unhide कर सकते हैं इन unhide करने के लिए आपको फिर से setting में जाना है setting में जाने का आपको privacy पर क्लिक करना है privacy पर क्लिक करने का आपको app lock पर tap करना है अब दोस्तों यहाँ पर फिर से आपको privacy password enter करना है privacy password enter करने के बाद आपको so locked only पर क्लिक करना है अब आपको उस app पर क्लिक करना है जिस app को आप unhide करना चाहते है एप पर क्लिक करने का वाद आपको एप लॉक को डिसेबल कर देना है जैसे आप डिसेबल करोगे आपका एप फिर से अनायट हो जाएगा दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि यह दिया आपको वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया वीडियो